बिसमिल्लाहरुर्णान रहीम अस्सलामु अलेकुम आई एम मैविश, आई एम यूर टीचर, क्लास सैवन दॉफ उर्दू प्यारे बच्चो अब आप अपनी किताब निकारे उर्दू निकालें आज का जो उर्दू का हमारा टॉपिक है वो क्या है? नजम है दनक और इसके शायर का क्या नाम है? हफीज जलंदरी है, इसके पेच नबर है 43 सबसे पहले मैं आप लोगो क्या पढ़ाओंगी? उर्दू का जो चैप्टर है दनक उसका नजम वो नजम है और इसका जो शायर है, शायर का नाम हफीज जलंदरी है जी स्टुडेंट आज मैं आपको धनक जो नजम है उसके अलफाज माइनी बताऊंगी जो मुश्किल अलफाज होंगे किताब में आपने वो ढूंड कर उसके माइनी की लिखने है सबसे पहला जो हमारा अलफाज है वो सलसनत, इसका माइनी क्या है हकूमत सलसनत, हकूमत, नेक्स्ट वर्ड है कुर्शीत, सूरच, दमक इसका माइनी क्या है चमक वर्ड क्या है दमक और इसका मतलब क्या है चमक नेक्स्ट वर्ड है मसवे तस्वीर बनाने वाला, मसवे तस्वीर बनाने वाला धनक, कोसे, कजा, अलफाज क्या है, धनक और इसके माइनी क्या है, कोसे, कजा नेक्स्ट जो वर्ड है, हमारे पास लुट, इसका माइनी क्या है, खुबी अलफाज क्या है, लुट और इसका माइनी क्या है, खुबी ये आज के नजम के जो हैं हमारे पास अलफाज माईनी है सबसे पहले में इस नजम में आप लोगों को एहम नकाद बताओंगी कि इस नजम में क्या बताया गया है सबसे फस्ट वाला है अस्मान पर रंग, मनाजर फिद्रत, धनक की बनावट, खुद्रत का नजारा, फूलों की बहार बरसाथ की बारिश के बाद जब दुला दुला सा नजारा, अस्मान पर सातों रंग, बिखरती धनक इस नजम का मोजू है इसमें क्या बताया गया है, इस धनक को वजूद देने वाले बारिश के कत्रे हैं जो एक जगा जमा हो जाते हैं और जब इन पर सूरज का साया पड़ता है तो सात रंगों की एक क्या नजर आती है, अस्मान पर नजर आने लगती है इस सारे अमल की उदाद देख कुछ इस तरह हैं के बारिश बरसने के बाद जब बादल चटते हैं तो सूरज की किरने जो हैं वो जमीन पर पड़ती है और हर तरफ सबजे और घांस पर पड़ती बूनों में से गुजर कर सूरज के मकाबिल अपना अक्स अपना साया बनात इस तरह हमें क्या नजर आती है धनक नजर आती है शायर क्या हमें बताता है शायर धनक के शोक रंगों को देख कर हैरान होता है कि इतने हसीन रख किसी मसवरने बरे हैं जो सीधे दिल में उतर चाते हैं और दिल चाता है कि इनको देखते ही रहें लेकिन धनक जितनी इसके लावा और देखते ही देते है जिस पहले वह घायब हो गायब होता है आंकों के सामने बस उक नीला असमान स़ा रह जाता है जी स्टूडेंट्स मैंने सबसे पहले आप लोगों को इस नजब के मुश्किल अलफाज बताएं कि जो मुश्किल अलफाज थे उसके माइनी आप लोगों ने भुक में लिखने थे उसके बाद मैंने आप लोगों को इस नजब में ये बताया कि शायर ने हमें किसके बारे में बतायागे, धनक के बारे में क्या बतायागे, धनक इस नजब में क्या एहम नकात है, वो मैंने आपको explain किया, उसके बाद students, जो आप लोगों का काम है, वो आप लोगों ने copies में, first semester की copies में उतारना है, अगर वो copy नहीं है, तो उसके बार, वो आपने rough register पर उ Thank you so much, अलाफिस.